मेरे चैनल पर पूछे जाने वाली क्वेरीज या क्वेश्चंस में से शायद ये सबसे ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है। मल्टीपल जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं या मेल के थ्रू या मेरे चैनल We Are Stupid पे काफ़ी सारे यंगस्टर्स ने स्पेसिफिकली मेरे से क्वेश्चन पूछा है कि सर आप फ्लैट फुट और knock-knees के ऊपर वीडियोस बनाइए। अब प्लीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इसका one of the reasons was मेरा जो डिफेंस बैकग्राउंड है, जिसकी वजह से लोगों को डिफेंस रिलेटेड जो ये क्राइटेरिया है, मेडिकल criteria है, क्योंकि अगर कोई इंसान Flat Feet या knock नी से सफ़र कर रहा है तो defence forces में उसकी क्लियर rejection होती है medicals में। जो क्लॉजेज हैं वो भी बहुत लिमिटेड होते हैं। In maximum cases it is a rejection criteria. So काफ़ी सारे बहुत ब्राइट एस्पायरेंट्स ऐसे होते हैं जो सारे स्टेजेस क्लियर कर लेते हैं, लेकिन जब medicals में आते हैं तो because of knock knees और knock knees भी इवन कम Flat Feet के चक्कर में काफ़ी लोग जो है वो रिजेक्ट हो जाते हैं। तो काफ़ी लोगों ने क्वेश्चन पूछा सर आप इस पर वीडियो बनाइए, रिसर्च करिए। मैं आपको बताना चाहूँगा पहली चीज़ कि ये एक मेडिकल फील्ड का जो क्वेश्चन है और इस पे जब कोई नॉन मेडिकल तरीके से बात करता है, जैसे मैं I am not a doctor, so जब मैं इस पे बात करूँगा तो मैं इस पे कोई भी गेस वर्क आपको नहीं बता सकता। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है इस पर्टिकुलर वीडियो में या टॉपिक में जो मैं अपनी मर्जी से आपको बताऊँ। इसलिए मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर एक लेमैन गाइड के फॉर्म में, लेमैन यानी एक नॉर्मल इंसान के लिए जो नॉन मेडिकल बैकग्राउंड का है उसके लिए एक ebook लिखी है। ये जो ebook है ये Flat Feet और knock knees दोनों के दोनों टॉपिक्स को कंबाइन करके लिखी गई है। इसमें मैंने मैक्सिमम रिसर्च स्टडीज की कंपाइलेशन दी है, इंफॉर्मेशन दी है कि एग्जैक्टली ये जो टॉपिक्स हैं, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, मेडिकल प्रॉब्लम्स, ये हैं क्या, कौन से फैक्टर्स हैं, इनके डायग्नोसिस क्या है और कैसे डॉक्टर्स इनको जनरली ट्रीट करते हैं और कैसे एक स्टेज के बाद आप सिर्फ और सिर्फ मेडिकल रिकमेंडेशन के बेस पर ही इसमें कोई स्टेप ले सकते हैं, अपने आप इसमें आप कुछ नहीं कर सकते। तो अब हम ये टॉपिक को जो है वो डिस्कस करेंगे। अगर आप इसके बारे में फर्दर पढ़ना चाहते हैं तो मेरी जो वेबसाइट है We Are Stupid dot com और अमेज़न डॉट इन में जो अमेजॉन किंडल है या अमेजॉन डॉट कॉम पे अमेजॉन किंडल है, उसमें मेरी सारी ई बुक्स इंक्लूडिंग जो Flat Feet और knock knees वाली ebook है ये अवेलेबल है। आप जाके इसे परचेज कर सकते हैं। बहुत ही रीजनेबली प्राइस्ड ebook है, उसे पढ़िए और आपकी इंफॉर्मेशन और ज़्यादा मल्टीप्लाई होगी जब आप ये वीडियो देख लेंगे, उसके साथ जब आप ebook को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे knock knees को। प्लीज अंडरस्टैंड कि जब हम knock knees की बात करते हैं तो दो टर्म्स काफी कॉमनली सुनने को मिलते हैं, स्पेसिफिकली बच्चों में, इन्फेंट्स में। वो होता है बो लेग्स और knock knees. अब ये दोनों अलग चीजें हैं। इसका अगर मैं लेमैन तरीके से आपको समझाऊं तो फॉर एग्जांपल अगर आप बिल्कुल स्ट्रेट खड़े हो रहे हैं तो जो आपकी स्केलेटल स्ट्रक्चर होता है, यानी आपका जो बोन स्ट्रक्चर है लेग्स का, अगर वो इनवर्ड टर्न्ड है, यानी जो आपकी नीज हैं या आपकी जो आपकी थाई बोन है, फीमर बोन है, वो इंस्टेड ऑफ कमिंग स्ट्रेट वो इंटरनली कर्व हो रही है या टर्न हो रही है, आपकी जो नीज हैं वो स्ट्रेट की जगह अंदर की तरफ मुड़े हुए हैं, उसे आप बोलेंगे knock-knees. और अगर यही जो बोन्स हैं, यानी आपकी जो फीमर बोन है, थाई बोन है, ये बाहर की तरफ जा रही है, यानी नीज बाहर की तरफ आउट टर्न है, तो उसे हम बोलेंगे बो लेग्स। मैक्सिमम केसेस में जब बच्चे चलना शुरू करते हैं तो उनके बो लेग्स जो है वो कॉमन प्रॉब्लम देखने को मिलती है। वो प्रॉब्लम नहीं होती है, वो this is how they actually develop. और बो लेग्स जो है वो बर्थ के बाद कॉमनली देखने को मिलती है। बाय द टाइम जो बच्चा तीन साल की उम्र में आता है तब तक जो उसकी बो लेग्स है वो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती है। और बिकॉज जो उनके नीज होती हैं वो बाहर की तरफ टर्न होती हैं, बो लेग्स, बो लेग्स होती हैं। जब आप बच्चों को चलते हुए देखेंगे जो उनके जो टोज होते हैं वो इस केस में जनरली अंदर टर्न होते हैं। और मेडिकल टर्मिनोलॉजी जो इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए यूज होती है, जो बो लेग्स के लिए यूज होती है, उसे हम कहते हैं genu varum. On the other hand जब हम knock-knees की बात करते हैं उसको हम मेडिकली कहते हैं जेनु वैल्गम। जिस तरह बो लेग्स होता है जो जनरली बचपन में देखा जाता है और अप्रॉक्सीमेटली तीन साल की उम्र तक वो ऑटोमेटिकली ठीक होने लग जाता है, उसी तरह जो knock-knees है ये प्रॉब्लम भी कॉमनली बच्चों में देखने को मिलती है, बट अराउंड सेवन ईयर्स और एट ईयर्स की एज तक ये अपने आप ठीक होने लग जाता है। जनरली ये प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंटली देखने को मिलती है वो दो से पाँच साल की उम्र में मिलती है और उसके बाद जैसे मैंने बताया जैसे जैसे एज बढ़ती है, स्पेसिफिकली सेवन टू एट ईयर्स की एज में ये चीज़ ठीक होने लगती है। लेकिन हो सकता है ये प्रॉब्लम वर्सन भी हो, स्पेसिफिकली क्योंकि जब हम knock-knees की बात करते हैं उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, बहुत सारे, बहुत सारी मेडिकल कंडीशंस की वजह से जब knock-knees डेवलप होता है तो हो सकता है ये चीज़ एक पर्टिकुलर यंग एज के बाद सेवन टू एट ईयर्स की एज के बाद भी जो है ये रहे और इवन वर्स हो जाए। ये जो सारी कंडीशंस हैं ये अभी हम धीरे-धीरे डिस्कस करेंगे, लेकिन जो मैक्सिमम केसेस में जो जेनु वैल्गम या knock-knees देखा गया है वो जनरली इडियोपैथिक रीजंस की वजह से देखा गया है, यानी अननोन रीजंस होते हैं, कुछ जेनेटिक डिफेक्ट्स होते हैं उनकी वजह से देखा जाता है और ऑटोमेटिकली ये ठीक भी हो जाता है। ये मैक्सिमम जो क्राइटेरियाज में लोगों को knock-knees या बच्चों को knock-knees देखा गया। जैसे मैंने बताया कि मैक्सिमम केसेस में जो knock-knees होता है या बो लेग्स होता है ये बच्चों में अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन फिर भी ये पेरेंट्स के लिए बहुत बड़ा स्ट्रेस और एंग्जाइटी का रीज़न होता है। इसलिए अगर आपको ये स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है और आपके बच्चे में देखने को मिल रहा है कुछ एज तक, प्लीज़ अपने डॉक्टर से या ऑर्थो से कंसल्ट करिए, वो भी आपको जनरली सिमिलर एडवाइस देगा। ऑफकोर्स वो डायग्नोसिस के बेस से बता पाएगा कि कोई और मेजर प्रॉब्लम तो नहीं है। हाउएवर जैसे मैंने बताया कि कुछ ऐसे केसेस भी होते हैं जहां पर मेडिकल रीजंस की वजह से ये जो प्रॉब्लम है knock-knees की ये लाइफ लॉन्ग रह सकती है या बहुत लंबे समय तक रह सकती है। कुछ मेडिकल रीजंस होते हैं, फॉर एग्जांपल रिकेट्स की प्रॉब्लम जो डेवलप होती है और काफ़ी केसेस में बच्चों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी की वजह से जो रिकेट्स डेवलप होता है उसमें ये प्रॉब्लम रह सकती है। एक टर्म आप कॉमनली देखेंगे जब आप knock-knees के बारे में कहीं पढ़ेंगे उसे हम कहते हैं डिस्प्लेजिया। डिस्प्लेजिया बेसिकली एक बहुत ब्रॉड टर्म है जिसे यूज किया जाता है जब कुछ ऑर्गन्स के अंदर जो हमारे सेल्स वगैरह, टिश्यूज वगैरह हैं, उनकी जो डेवलपमेंट है वो एबनॉर्मल होती है। और ये जो डिस्प्लेजिया है ये मल्टीपल रीजन से हो सकता है, ये इवन कैंसरस सेल्स की डेवलपमेंट को भी लीड कर सकता है और बच्चों में डेवलपमेंटल डिस्प्लेजिया बहुत कॉमनली देखने को मिलता है। जैसे मैंने बताया, जो बहुत सारे रीजंस हैं, जो मेडिकल रीजंस हैं, हम जिन्हें बोल सकते हैं जिनकी वजह से नॉक नी डेवलप हो सकता है, जिसमें से रिकेट्स आता है, विटामिन डी की डेफिशिएंसी की वजह से स्केलेटल डिस्प्लेजिया आता है, कोई फिजिकल इंजरी हो जाए जिसकी वजह से एक्सीडेंटल केस हो जाए, जिसकी वजह से जो स्केलेटल स्ट्रक्चर है वो खराब हो जाए, कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन हो जिसकी वजह से स्केलेटल डिफॉर्मिटी हो, कोई ऐसा मेजर फ्रैक्चर हो जाए जहां पे जो आपकी डेवलपमेंट है लेग की, जो शेप है लेग की वो चेंज हो जाए, ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से, जुवेनाइल रूमेटॉइड आर्थराइटिस की वजह से, ओवरवेट और ओबिसिटी की वजह से जो बहुत ही बहुत कॉमन रीजन देखने को आजकल मिल रहा है, या कुछ जेनेटिक कंडीशंस की वजह से भी जो knock-knees है वो डेवलप हो सकता है और एक लेटर स्टेज तक वो चल सकता है या लाइफ लॉन्ग भी रह सकता है। रिसर्च में देखा गया है कि अगर किसी इंसान को इडियोपैथिक knock-knees डेवलप हो रहा है, यानी अननोन रीजन की वजह से knock-knees हो रहा है, लेकिन उसकी ओबिसिटी भी साथ साथ बढ़ रही है, तो वो जो knock-knees है वो एडल्टहुड में भी जा सकता है और लेटर स्टेज में वो आर्थराइटिस का भी एक कारण बन सकता है। इसके अलावा कुछ और भी रिसर्च स्टडीज हुई हैं, जैसे राजस्थान वगैरह में कुछ रिसर्च स्टडी में देखा गया कि फ्लोराइड पॉइजनिंग वगैरह की वजह से स्केलेटल डिफॉर्मिटी काफ़ी लोगों में देखने को मिली है, इंक्लूडिंग एडल्ट्स, जिनमें knock-knees की प्रॉब्लम देखने को मिली है। हाउएवर ये बहुत ही रेयर केसेस में हम काउंट करते हैं, ये कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस होती हैं, कुछ रीजन्स में मिली हैं, लेकिन जैसे हमने पहले भी जो कंडीशंस डिस्कस करी हैं वो मेजर कंडीशन है जो वर्ल्ड ओवर कॉमन है। जब हम knock-knees को डायग्नोस करने की बात करते हैं या चेकिंग करने की बात करते हैं तो प्लीज अंडरस्टैंड यहां पर आपको फुल स्टॉप लगाने की जरूरत है। जैसे मैंने बताया था कि हर एक सब्जेक्ट का, हर एक टॉपिक का एक नॉन मेडिकल और मेडिकल बैकग्राउंड होता है। Being from a non medical background, मैं आपको सिर्फ वही चीजें बताऊंगा knock-knees के बारे में जो एक लेमैन समझ सकता है, जो रिसर्च स्टडीज में दी हुई हैं। उसके बाद अगर उसकी आपने डायग्नोसिस कराना है, चेकिंग करानी है, ट्रीटमेंट करानी है, उसके बारे में हम नॉलेज तो गेन कर सकते हैं, लेकिन उसे कैसे करना है, किसके अंडर करना है, वो है सिर्फ और सिर्फ आपके डॉक्टर। तो जब आप डायग्नोसिस की बात करते हैं या प्रॉपर असेसमेंट की बात करते हैं तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, जैसे मैंने पहले भी काफी वीडियोस में ये चीजें बताई हैं और एक्सपोज करा है लोगों को कि मेडिकल केसेस के लिए for God sake please and please only refer to your doctor. Do not listen to any YouTuber, do not listen to anybody. Even a doctor जो यूट्यूब पे आपको इलाज बता रहा है वो सही नहीं होगा। वाई? Because her individual का केस अलग होता है, डायग्नोसिस प्रॉपर होना चाहिए। वो डॉक्टर जब तक आपको प्रॉपरली इंडिविजुअली डायग्नोस नहीं करेगा वो सही ट्रीटमेंट नहीं बता सकता। किसी भी प्रॉब्लम के मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, इसलिए कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे या वीडियोस देखकर आप एक जनरल नॉलेज तो गेन कर सकते हैं, लेकिन उसका डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट आपको प्रैक्टिकली ऑन हैंड एक डॉक्टर के अंडर करना पड़ेगा।
जब knock-knees की प्रॉब्लम लेकर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो मल्टीपल तरीके से आपको असेस करता है। स्पेसिफिकली वो एक एंगल असेस करता है जिसे हम क्यू एंगल कहते हैं। इसका डायग्राम मैंने दिया हुआ है कि क्यू एंगल क्या होता है, और ये, अ, अ, जो मेरी ebook है उसके अंदर भी इसके बारे में मैंने सारा एक्सप्लेन करा हुआ है। उसके बाद मेन और वुमेन और बच्चों में डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरियाज के बेस पर वो इसे डायग्नोस करते हैं, लेकिन ये सारा का सारा आपके डॉक्टर के अंडर है, ये उनका काम है। काफ़ी केसेस में जब प्रॉपर डायग्नोसिस होता है तो, अ, जो इंसान knock नी से सफ़र कर रहा है उसकी डेवलपमेंटल हिस्ट्री, उसकी फैमिली हिस्ट्री वगैरह, उसके जेनेटिक, जेनेटिक्स वगैरह को सब चीज़ों को चेक करा जाता है, असेस करा जाता है। उसके अलावा काफ़ी न्यूरोमस्कुलर इश्यूज की वजह से, जैसे सेरेब्रल पैल्सी की वजह से भी ये प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है, तो उसका भी एग्जामिनेशन होता है। उसके बाद कुछ रेडियोलॉजिकल वगैरह टेस्ट होते हैं और ब्लड टेस्ट वगैरह डॉक्टर आपको प्रॉपर कराएँगे और फिर वो आपको बताएँगे कि अब आपने इस knock-knees को क्या करना है, स्पेसिफिकली अगर वो एडल्टहुड में जा रहा है। जब हम knock-knees की ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसके दो तरीके से ट्रीटमेंट करी जाती है, एक होती है सर्जिकल, एक होती है नॉन सर्जिकल। रिसर्च में बताया गया है कि अगर आपकी, अ, अ, फॉर एग्जांपल बच्चा है, उसकी उम्र छः या सात साल से कम है, तो जनरली उसे अंडर ऑब्जर्वेंस रखा जाता है, ऑब्जर्वेशन रखा जाता है, उसे देखा जाता है कि कोई डेफिशिएंसीज तो नहीं है, और वो सारी चीज़ें डॉक्टर आपको, अ, असेस करने के बाद जो है बेसिक मेडिकेशंस हो गई या कुछ डेफिशिएंसी के लिए विटामिन मिनरल्स हो गए, वो चीज़ें आपको वो रिकमेंड करेंगे। लेकिन, अ, इन मैक्सिमम केसेस इस एज में कोई भी मेजर सर्जिकल इंटरवेंशन नहीं करी जाती है और, अ, पेरेंट्स वगैरह की काउंसलिंग होती है, बच्चों की काउंसलिंग होती है, ताकि वो जो स्ट्रेस से वो गुजर रहे हैं वो कम हो सके। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जब हम नॉन सर्जिकल, अ, इंटरवेंशंस की या ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहां पर जब पैथोलॉजिकल जेनु वैल्गम देखा जाता है, यानी किसी मेडिकल रीजन की वजह से जो है, हम जैसे हमने अभी डिस्कस करे रीजन, उनकी वजह से अगर आपको knock-knees हो रहा है तो डॉक्टर कुछ, अ, ब्रेसिंग टेक्निक्स वगैरह आपको एडवाइस कर सकते हैं। अ, काफ़ी केसेस में, अ, ये इतनी सक्सेसफुल नहीं होती है, लेकिन अगेन ये आपके डॉक्टर ऑर्थो के ऊपर है कि किस केस में उसे क्या चीज़ एडवाइस करनी है, तो वो आपको कुछ एक्सरसाइजेस बता सकते हैं, अ, कुछ, अ, अ, कुछ ब्रेसेस वगैरह हैं जो आपकी लेग में वो अटैच कर सकते हैं, कुछ शू में इंसर्ट्स डाल सकते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में स्पेसिफिकली यंग एज में ऐसी कोई भी चीज़ बहुत सक्सेसफुल जो है रिसर्च में नहीं देखी गई है। However again I am not the one to tell you, ये आपके डॉक्टर के ऊपर। अगर आपको फिर भी डाउट होता है तो एक सेकंड या थर्ड ओपिनियन किसी और डॉक्टर से भी आप ले सकते हैं। प्लीज अंडरस्टैंड, जब हम सर्जिकल, अ, ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो ये बहुत ही रेयर केसेस में होता है। knock-knees की सर्जरी तभी कराई जाती है जब ये जो प्रॉब्लम है ये यंग एज में ठीक नहीं हो रही है, दस साल की उम्र के बाद भी ये प्रॉब्लम कंटिन्यू हो रही है और वर्स हो रही है, और जो पेशेंट है वो मल्टीपल सिम्टम से सफ़र कर रहा है, जैसे वो प्रॉपर चल नहीं पा रहा है, बहुत पेन हो रही है उसे जॉइंट्स में, वो नॉर्मल एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहा है, और जो ब्रेसिंग वगैरह टेक्निक्स हैं वो भी उस पर काम नहीं कर रही हैं, तो तब उनको सर्जिकल जो है ट्रीटमेंट के लिए एडवाइस करा जाता है, क्योंकि लेटर स्टेजेस में आर्थराइटिस का एक बहुत ही मेजर रीजन बन सकता है।
जनरली ये सर्जरी जो बच्चे की पूरी ग्रोथ हो जाती है उससे पहले पहले कर दी जाती है, जिसमें कुछ मेटल प्लेट्स वगैरह के थ्रू आपके नीज को स्ट्रेटन करा जाता है और ऑफकोर्स और भी बहुत तरह की ट्रीटमेंट्स अब आ गई हैं। तो जो लेटेस्ट टेक्निक्स हैं और लेटेस्ट जो मेथड्स हैं वो आपके डॉक्टर हैं, वो he will be the best guide to help you, जो आपके ऑर्थो हैं, अगर आप ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इन सिम्टम से सफ़र कर रहे हैं। Now you need to please understand कि जब मैं knock-knees की बात कर रहा हूँ, अभी तक आपने अगर सारी चीज़ें ढंग से सुनी और समझी तो आपको पता लगेगा ये एक जेनेटिक रीजन की वजह से होता है। इन मैक्सिमम केसेस अगर किसी इंसान को knock-knees है तो उसको और उसको कोई सिम्टम नहीं है, उसे कोई पेन नहीं है, चलने में प्रॉब्लम नहीं है और माइल्ड knock-knees है जो काफ़ी लोगों को होता है, तो वो लाइफ लॉन्ग विदाउट वरीज उसको कैरी कर सकता है। हाउएवर जब हम defence forces सिलेक्शन की बात करते हैं तो काफ़ी लोगों का डाउट आता है कि सर अगर मुझे knock-knees है तो मैं क्या करूं, क्योंकि काफ़ी सारी वेबसाइट्स आपको बोलेंगी भाई आप जो है कुछ एक्सरसाइज कर लीजिए, ये कर लीजिए। प्लीज़ अंडरस्टैंड, ऐसा कोई भी मेथड रिसर्च में प्रूवन नहीं है। ये सारी कुछ लोगों ने बस रिकमेंडेशंस के लिए आपको चीज़ें बताई हुई हैं, लेकिन अगर आप, क्योंकि आप defence forces सिलेक्शन में जा रहे हैं, यानी आपकी उम्र approximately seven to seventeen to eighteen years की एज में है और हो सकता है आप, अ, फर्दर, अ, थोड़ी और ओल्डर एज में भी defence forces के एग्जाम्स दे रहे हो, तो इस पर्टिकुलर एज तक आप बेसिकली अपनी knock-knees का कुछ नहीं कर सकते। अगर ये एक स्केलेटल, अ, डेवलपमेंट है, ये मैं प्रॉब्लम नहीं बोलूंगा क्योंकि ये कोई बीमारी नहीं है। अगर आपको कोई सिम्टम नहीं है तो आपकी ये नॉर्मल ग्रोथ है, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा लाइफ, लाइफ लॉन्ग। आपने सिर्फ एक प्रोफेशन चूज करा है डिफेंस, जिसमें एक criteria की वजह से सिलेक्शन नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप में कोई डिफेक्ट है, ये उस जो पर्टिकुलर सर्विस है ये उसके रीजंस है। और ऐसे बहुत सारी तरह की, अ, करियर फील्ड्स हैं जिनमें कोई ना कोई, अ, उनको चीज, फॉर एग्जांपल अगर कोई इंसान, अ, जो है वो, अ, पायलट बनना चाहता है लेकिन उसकी आईसाइट इतनी अच्छी नहीं है, तो वो हो सकता है पायलट ना बन पाए, लेकिन हो सकता है वो एक टॉप क्लास डॉक्टर बन जाए, वर्ल्ड का बेस्ट साइंटिस्ट बन जाए। For example is, uh, doctor APJ Abdul Kalam. Doctor Kalam जो थे, he was rejected from air force, उनकी एयरफोर्स में सिलेक्शन नहीं हुई, उन्होंने बहुत बार ट्राई किया क्योंकि वो बहुत वीक थे, हाइट, शॉर्ट हाइटेड थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, ही became the India's greatest missile man, और उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री, जहां पे जो प्रेसिडेंट होता है वो इंडियन defence forces यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का सुप्रीम कमांडर माना जाता है। तो जिस फोर्सेस ने उनको रिजेक्ट कर दिया तो उन्हें सेलेक्ट नहीं करा, एक टाइम में उन तीनों सर्विसेज के वो सुप्रीम कमांडर हुए। सो, इसलिए अब ये मत सोचिए अगर आपके knock-knees का माइनर इशू है तो ये, अ, आपका कोई डिफेक्ट है या आपकी लाइफ में आपने कोई गलती करी है किसी, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ एक छोटा सा criteria है जिसकी वजह से एक पर्टिकुलर जॉब फील्ड में या जॉब प्रोफाइल में आप सेलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, तो डिसहार्टन मत होइए। देयर आर मल्टीपल ऐसी फील्ड जिनमें इन इस पर्टिकुलर criteria को कहीं भी कंसिडर नहीं करा जाता। फॉर एग्जांपल सिविल सर्विसेज हो गया, I S, I F S वगैरह हो गया, इनमें ये चीज, ये प्रॉब्लम्स को कंसिडर नहीं करा जाता है। जब आप मेडिकली, अ, अ, टेस्ट के लिए जाते हैं defence forces में तो आपको प्रॉपर एग्जामिन करते हैं, आपको सीधा खड़ा करके आपका क्यू एंगल वगैरह चेक करेंगे, knock-knees चेक करेंगे। और अगर knock-knees है जो आप खुद भी चेक कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं, अगर खुद नहीं कर पा रहे हैं तो डॉक्टर से भी चेक करा सकते हैं, तो इन मैक्सिमम केसेस वो आपको सेलेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं होता है। ट्रीटमेंट इज सर्जिकल, और सर्जिकल ट्रीटमेंट के बाद तो वो बिल्कुल भी आपको सेलेक्ट नहीं करेंगे। और अगर माइनर knock-knees की सर्जरी कराना बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है, कोई भी अच्छा ऑर्थो, कोई डॉक्टर भी आपको एडवाइज नहीं करेगा।
So this is the reason. अगर आपको कोई ये बता रहा है यूट्यूब पे कि मैं ठीक कर दूंगा, ये कर दूंगा knock-knees को, वो आपसे गलत बोल रहा है। knock-knees एक जेनेटिक इशू है इन मैक्सिमम केसेस एडल्टहुड में, या कोई जैसे मैंने बताया कोई मेडिकल इशू की वजह से भी डेवलप हो सकता है, लेकिन अगर वो है तो उसे आप किसी भी एक्सरसाइज या किसी भी चीज से, अ, ठीक नहीं कर सकते। वो आपकी बोन की डिफॉर्मिटी है, वो कोई मस्कुलर डिफॉर्मिटी नहीं।